दोस्तों आज की कहानी हैं बहुतेरे मैके वाले ससुराल के परती तुझे बढ़काते हैं दोस्तों कहानी सुरू करने से पहले अगर आपने सेनल को सबस्क्राइब नहीं कियाऊ तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंच सके अर नया वीडियो पता नहीं कोन अनजान आज सुबह से फोन किया जा रहा है किसी अनजान नमबर से कई बार फोन आशुका था वह किसी काम से बार गई थी इसलिए मैंने फोन उठा लिया लेकिन मेरी आवाज सुनते ही उसने फोन काट दिया ये जरूर बहु की कोई सैली है या कोई रिष्टेदारे सुनीता जी अपनी बेटी उमा से बोली क्या फरक परता है मावा किसी ना किसी से तो दिल की बात करेगी ना आप इतनी सोटी सी बात को ज्यादा तुल ना दो अरे ऐसे कैसे आने दो बहु को आते ही बात करती हूँ मैंने इसे कई बार कमरे में दीमी आवाज में बात करते देखा है और मुझे देखते ही ये फोन काट देती है अब बताईन सब का क्या मतलब समझू में पता नहीं कौन इसे बढ़काता है आज कर दुनिया ऐसी ही है दूसरों के गरों में आग लगा कर खुश होती है मा कोई किसी को नहीं बढ़का सकता है इंसान का जैसा सभाव रहता है वो वैसा ही उसका विवार रहता है हाँ ऐसा हो सकता है कि बावी अपने मन की बातें अपने गर्वालों या अपनी कीजी सेर करती हो जैसे आप मोईसी से करती है या मुझे से करती है और जैसे मैं अपने ससुराल की बात या आप से करके अपना दिल हरका कर लेती हूँ मैं आप इस बात को ज़्यादा मैत मत दो वरना बाप बिगड़ जाएगी अच्छा ठीक है लगता है बहु आ गई है बाद में बात करते हैं इतना बोल सुनीता जी ने फोन रख दिया मनीशा बाजा से आने के बाद सीधा अपने कमरे में गई और बैड़ पर फोन देखा तो उसकी जान में जान नहीं उसने उसी समी अपनी सेली को फोन किया और बोली यार घर पर ही था फोन ठैंक गोड मिल गया वरना मैं तो बहुस बैसेन हो गई हूँ तेरा ये नमबर फोन में से भी नहीं था से इसलिए ममे जी ने अनजान नमबर देख फोन नहीं उटाया असल बाद में कोल कर दी हूँ फोन रखने के बाद मनीशा गर के कामों में लग गई और फोन वाली बाद बुल गई साम के समय जब दीनेस गर आया तो सुनीता जी ने आते ही अपने बेटे से काज बहु बाजार गई थी फोन गर सोड़ गई एक अनजान नमबर से भार बाद फोन आ रा था पहले तो मैंने उठाया नहीं और जब उठाया तो सामने वाले ने जड़ से फोन पटक दिया तो बहु से बात कर ये जरूर इसक कान बर देते हैं और ये हमारे साथ लड़ाई करती है तो पद्दा करवन लोग कौन है और बहु को बोल ऐसे अग लगाने वाले लोगों से बात ना करे मासाइद आपकी बात ससे जब मनीशा इस घर में साधी करके आई थी तम किसी बात का जवाब नहीं देती थी जो कदो मान लेती थी लेकिन हम तो हर बात में तरक वित्रक करती हैं जरूर कोई ना कोई तो इसके कान बरता हैं मैं आज इससे बात करता हूँ वरना लोग इससे बढ़काते रहेंगे और हमारे गर में लड़ाई जगड़ी होते र मनीशा में देख राहू कोई तुम्हें बढ़का था जरूर है वरना तुम पहले तो ऐसे नहीं थी सस बताव आज किस से बात हुई है और किस ने तुमारे कान बरेमा कर रही थी कि आज तुम्हें किसी अनजान नंबर से कई बार फोन आया था और जैसे ही मा ने फोन उटाया तो उनकी आवास सुनते ही दूसरी तरव से फोन पटक दिया गया दिनिश को इस तरह बोलता देख मनीशा हैरान हो गई वह बोली दिनिश कैसी बाते कर रही हो तुम तुमसे ही उम्मीद नही थी मेरा फोन गर गया था और मुझे लगा रास्ते में कई गिर गया है मैं कीरण के नम्मर से खुद को इसी उम्मीद में फोन कर रही थी कि कोई मेरा फोन उठा ले और मुझे से बात करके मुझे मेरा फोन लोटा दे लेकिन किसी ने फोन रीसिव नहीं कि और जैसे ही ममी ने फोन रीसिव किया तो मेरी जान में जान नहीं लेकिन तबी कीरन का बैटरी कम होने के कारण कट गया मुझे कोई नहीं बढ़काता दिने सोर में क्या सोटी बच्छी हुँ जो दूसरों की बातों में आ जाओंगी पती पत्नी का रिष्टा विस्पास पर तीका होता हेवल तुम मेरे बारे में ऐसी सोस रखती हो ये मुझे नहीं पता दा बहुत दिन दुखाया है तुमने मेरा यसा कौन से पती पत्नी है जिन में आपसे मन मुटाव या लड़ाई जगड़ा नहीं होता थोड़ी बहुत निक नोग जोग तो सली रहती है इसका मतलब ये नहीं कि कोई मुझे बढ़काता है जगड़ा तभी होता है जब मारे मन में कोई गलत फेमी होती है और हम उसे कलियर करने की जगब्यास करना सुरू कर देते हैं बोलते बोलते मनीशा का गला भर आयारव बेड नीरासो कर बैट गई सारी बात जानने के बाद अब दीनेश को बहुत बूरा लग रहाता उसे समझ आ गया कि उससे बहुत बड़ी भूलुई है उसका सिर्फ सरम से जुक गया और उसने देर ना लगाते वे मनीशा से माफी माग ली और उससे वादा भी किया कि वो आगे से ऐसी गलती कभी नहीं करेगा मनीशा को दीनेश की आखों में पस्तावा साब्धिक रात आइसली उसने दीनेश को माब कर दिया इसके बाद दीनेश ने सारी बात अपनी मा को बताई और उने भी समझाया कि बहु पर सक करना सोड़ देब सुनीताजी को लगा कास वाने बेटी की बाद मानली नेती ले होती तो गर में बिना वज़का जगड़ा न होता और नाही वबव बेटे की नजरों में बूरी बनती हो और ने खुद से उसी समय वादा किया कि वह आज के बाद ऐसी गलती कभी नहीं करेगी दिनेश और सुनीताजी दोनों से गलती हुई और इसी कारण बिना वज़क गर में तनाव का माउल बन गया लेकिन अच्छी बात ये हैं कि दोनों को अपनी गलती का एसास हो गया और वह ने समय रब दी अपनी भूल सुधार ली दोस्तों कारण तो पता नहीं लेकिन साधी के बाद जब एक लड़की अपनी सेली या रिष्तेदार या फिर आसपडोस में किसी से बात करती हैं तो गर वालों को लगता है व़ लोग उसे भड़का रही से कारण कंई बार बवव पर बवव से पामद्या लगा दी जाती हैं क्या ये सही है? क्या एक बवव इतनी ना समझ होती है जो दूसरों की बातों में आकर अपने गर में कलग करेगी